जैसल मेर में पिछले तीन दिनों से हुई भारी बरसात की वज़े से क्षेत्र में बाढ जैसे हालात है। बारिश का पानी विक्राल रूप लेता हुआ सम को पूरी तरीके से पानी में जुबा चुका है। जैसल मेर जिले का विश्व प्रसिव्द सम क्षेत्र पूरे विश्व में अपनी अलग पहचान रखता है। जैसल मेर का सम इलाका भारी बारिश के चलते चारो तरफ से पानी में घिर चुका है। कई गाउं धानिया बाढ की चपेट में है। यहां तक कि राजस्तान के रेगिस्तानी इलाकों में बाढ जैसे हालाद बने हुए है। भारत पाक बॉर्डर के असी गाउं का संपर्क तूट चुका है। ग्रिट सब स्टेशन तक पानी में जूब चुका है। पूरे इलाके में आपूर्ती बंध है। जादा प्रभावित इलाकों को खाली कराया जा रहा है। चैक्टर से लोग सुरक्षत इलाकों तक पहुँच रहे हैं। जहां सम इलाके में पिशले 5 साल से 190 mm औसद बारिश होती आई है। वहीं इस बार रिकॉर्ड तोर 590 mm बारिश दर्ज हुई है। सम तहसीलदार ने बताया कि औसद से जादा बारिश हुई है इस बार। अगस महीने में ही करीब 470 mm बारिश दर्ज की जा चुकी है। जो कि औसद से काफी अधिक है। ाल необход अधिक कोई भी सायता नहीं मिल रही है। जवाब दे दो जन फ्टी और क्या करेंगी 15 से आज तक इ southern चकी चकी बारिश के पानी ने सम गाउं में बिजली घर के GSS को भी अपने चपेट में ले लिया है इसमें 3 फीट से जादा पानी भरा हुआ है जिससे दरजनो गाउं में बिजली भी बंद है पानी के समय पर निकासी नहीं होने से पानी धीरे-धीरे लोगों के घरों में घुसने लगा है सम के सुरासरी में स्थित Wildlife Institute of India का G.I.B. Breeding or Hatching Center में बाढ़ का पानी घुसने से वेग्यानिकों की टीम को काफी परिशानियों का सामना करना पढ़ रहा है हाला की G.I.B. बर्च सुरक्षित है लेकिन पिछले कई दिनों से बिजली व्यवस्था बाधित होने से दिक्कतों का सामना करना पर रहा है सम के बाजारों में पानी भरा हुआ है कई धानियों में पानी घुसने से आफगमन के रास्ते अवरोध हो गए है कई सडक मार्क बाड की भेट चड़ गए है करते हैं तो पाकिस्तान से आए में लोगों को बसाते हैं कि आप दा विबाग यहां कोई विबाग नहीं है सम गाओं के एक निवासी का कहना है कि 25 साल बाड ऐसी भारी बारिश का मंजर देखा है हर जगे सडक मार्क तूटे हैं और कई गाओं से संपर्क भी तूट चुका है बरसात के समय तो परियटन स्थल सम का संपर्क भी तूट गया है वहीं समधनाना गाओं का रास्ता भी बंद हो गया है जिससे भारत माला सडक मार्क तक पहुचना भी मुश्किल हो गया है समय रहते अगर गाओं से पानी की निकासी नहीं की गई तो बहुत नुकसान हो सकता है जिला प्रशाशन की ओर से राहत और बचाओ का काम जारी है लेकिन इंतजाम ना काफी साबिद हो रहे है जिला कलेक्टर प्रताप सिंग नथावत ने सम गाओ पहुच कर मुआयना किया लोगों की समस्या सुनी जिला अधिकारियों को सक्त निर्देश दिये जिला कलेक्टर ने आमजन से अपील की है कि जल भराओ की जगे से दूर रहे वहीं जहां कहीं भी सूचना मिल रही है जिला प्रशाशन मौके पर रेस्क्यू कारे कर रहा है तबाही इतनी बड़ी है कि प्रशाशन भी हर जगे पर मदद पहुचाने में काफी वक्त लगा रहा है हाला कि कलेक्टर ने खुद मौके पर जा कर मुआयना किया मगर मीलों पहले इस जिले में हर जगे समय पर पहुचने में काफी समय लगता है प्रभावित लोगों को आश्वाशन दिया गया कि सरकार उनकी हर संभव मदद करेगी स्थानी अधिकारियों को राहत कारे में तीजी लाने के निर्देश दिये गए है जिला कलेक्टर ने कहा है कि हम अतिवरिष्टी से प्रभावित लोगों की हर संभव मदद करेंगे हमारी प्रात्मिक्ता प्रभावित लोगों को राहत पहुचाना और उनके जीवन को सामाने बनाना है तो वहीं दूसरी तरफ जैसल मेर के पोखरन जिले में इस साल हुई भारी बारिश में पिछले 28 सालों का रेकॉर्ड तूट गया है पोखरन में पिछले हफ़ते से लगातार बारिश जारी है मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार अंतिम बार साल 1986 में एक साथ 176 mm बारिश दर्श की गई थी लेकिन उसके बाद से ऐसी भारी बारिश नहीं हुई है इस बार मौनसून की पहली बारिश 186 mm रही जो रेकॉर्ड तोडने वाली बारिश साबित हुई शहर में स्थित सालम सागर तालाव का पानी ओवरफ्लो होकर बाहर आने लगा इस मैने पोखरन में कुल 494 mm बारिश हो चुकी है जिससे शहर की नदिया नाले और तालाव पानी से लबालब हो गए है पोखरन के साथ भणियाना, पद्रोडा, सांगावेरा, मेडवा, उचपद्रा, इंद्रानगर, रेतडिया, सहित कई गाउं में भी लगातार बारिश के बाद जलभराव की स्थिती हो गई है प्रशाशनिक अधिकारी मौके का जाइजा ले रहे है भणियाना में जलभराव को देखते हुए थाना अधिकारी देवाराम गोदारा और पंचायत अधिकारी जेसीवी की सहायता से पानी की निकासी का प्रयास कर रहे है जैसल मे से वीमल भाटिया की रिपोर्ट